दोस्तों AGNI 5 के बाद अब भारत की नजरें AGNI 6 पर हैं और बताया ये जा रहा है कि आने वाले 3 सालों में ही भारत AGNI 6 का भी सक्सेसफुल परीक्षण जरूर कर लेगा। So hello guys, hope you all are doing well. मैं हूं हर्षवर्धन और आपने देखना शुरू कर दिया TechBureau. So guys, AGNI 5 का तो हमने कई सारे सक्सेसफुल टेस्ट किए हैं, बट अब भारत की नजरें agni series की अगली मिसाइल AGNI 6 पर हैं और बताया ये जा रहा है कि आने वाले 3 सालों में ही भारत AGNI 6 का भी सक्सेसफुल टेस्ट जरूर कर लेगा। तो यार देखेंगे, सब कुछ देखेंगे इस वीडियो में। बट यार वीडियो में और आगे बढ़ने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो गाइस AGNI 5 का हमने मल्टीपल सक्सेसफुल टेस्ट किया है। अब अगर आप AGNI 5 के रेंज की बात करेंगे तो AGNI 5 की जो रेंज है वो 5000 किलोमीटर से लेकर 8000 किलोमीटर तक है। अब AGNI 5 एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, यानी कि एक ICBM है। वैसे हमने AGNI 5 के ऊपर भी एक कंप्लीट वीडियो बनाया है। अब मैं कोशिश करूंगा कि उसकी लिंक मिल जाए तो मैं आई बटन पे दे दूं, जिससे कि आप उस वीडियो को भी जरूर देख सकें। अब यहाँ पे अगर आप बात करेंगे AGNI 6 की, तो देखिए AGNI 6 की रेंज बताई जा रही है कि करीब करीब 10,000 किलोमीटर तक होगी। वैसे एक बात यहाँ पे आपको याद दिला दूं, वैसे आपको याद होगा जब हम लोग AGNI 5 का टेस्ट कंडक्ट करने वाले थे तो उस टाइम पे चाइना ने भारत का बहुत जोरों शोरों से विरोध किया था और उस टाइम पे चाइना ने UNSC के एक रिजोल्यूशन का हवाला देकर बोला था कि यार भारत को ऐसा नहीं करना चाहिए, हम करें तो ठीक है लेकिन भारत को नहीं करना, मतलब चाइना ने बहुत विरोध किया था। और चाइना ने ये इस वजह से किया था क्योंकि AGNI 5 की रेंज मतलब आप देखोगे तो 5000 से 8000 तक है। अब इस रेंज में चाइना के जो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं जैसे कि शंघाई, हांगकांग, बीजिंग, ये सब सिटीज़ AGNI 5 की रेंज में आ जाते हैं और इस वजह से चाइना ने इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया था। वैसे अब जब बात AGNI 6 Missile की हो रही है तो भारत को रेडी रहना पड़ेगा कि चाइना फिर से हमारा बहुत जोर शोर से विरोध करने वाला है। वैसे AGNI 6 की जो रेंज होने वाली है वो करीब करीब 10,000 किलोमीटर तक होने वाली है। अब आप देखोगे तो बताया ये जा रहा है कि AGNI 6 से रिलेटेड सभी टेक्नोलॉजी, सभी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज को भारत ने विकसित कर लिया है। अब आने वाले 3 सालों में कंप्यूटर सिमुलेशन को अप्रूव करके AGNI 6 का टेस्ट किया जाएगा। अब AGNI 6 का टेस्ट करके भारत चाइना के जो रिमोट एरिया हैं, यानी कि जो दूरस्थ इलाके हैं, उनको भी अपने मिसाइल के रेंज में लाना चाहता है, जिससे कि आप देखोगे तो एशिया में एक पावर बैलेंस बना रहेगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप देखोगे तो इसके साथ ही AGNI 6 को सबमरीन से भी लॉन्च करने की टेक्नोलॉजी पे काम किया जा रहा है। अब वैसे आप AGNI 6 Missile को लेके क्या सोचते हो, क्या लगता है आपको कि आने वाले 3 सालों में भारत इसका सक्सेसफुल टेस्ट कर लेगा? जो भी लगता है ना नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो बस फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और नहीं पसंद आई तो डिसलाइक कीजिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि भाई आपको ये वीडियो क्यों नहीं पसंद आई, जिससे कि हम लोग उस पर काम कर सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।